शिरिक्षण सहकार सबर पड़ हो थे पड़किनों घड़तर अपना बढ़किनों आपन धाम ओ ओ ओ ओ ओ जिप्टे रवनी में सूरिका तवा महाशे कुरूपूर हेलो बच्चों आज हम पढ़ेंगे पार्ट नमबर साथ उसका नाम है तीन बहने चलिए पढ़ते हैं तीन बहने कौन सी हैं उनके बारे में पढ़ेंगे शांत भाव से खड़े व्रिक्ष ने घास को कुमलाते देखा तीन बहने इसमें किस के बारे में हैं सर्दी के बारे में हैं गर्मी के बारे में हैं और वर्षा ये तीनों एक तरह से बहने हैं क्योंकि सर्दी आती है फिर गर्मी आती है फिर वर्षा आती है यानि शान्त भाव यानि इदम शान्ती से पेड खड़ा था तो उसने खड़े व्रिक्ष ने वो घास थी उसके पास उसको कुमलाते यानि मुर्जाते दिखा उसने घास से इसका कारण पूछा व्रिक्ष ने घास से कारण पूछा कि तुम क्यों इतना मुर्जा रहे हो तो इतने में उसे कोई अपनी ओर आता दिखाई दिया, भास कोई अपनी ओर आता दिखाई दिया, व्रिक्ष ने देखा कि गर्म हवा के जोके लिए गर्मी दोड़ी चली आ रही थी, व्रिक्ष जो था उसने देखा कि गर्म हवा के जोके लेके वो दोड़ी चली आ रही है, उस उसके आगे वो तेजी से तोड़ी चली आ रही थी खास के पास निकट आने पर उसने पूछा गर्मी बहन यू कहां भागी जा रही हो व्रिक्ष ने जब गर्मी उसके पास निकट आई तो व्रिक्ष ने पूछा कि गर्मी बहन बहन करके बोला कि तुम यहां कहां भागी चल जल रहा है तवा जैसे बहुत गरम हो जाता है तो उस तरह से मेरा पूरा शरीर तवे की तरह जल रहा है सभी तलाब सुग गए हैं ऐसे मैं शरीर को कहां ठंडा करूं गर्मी कह रही है कि सारे तलाब गर्मी के कारण सुग गए हैं जिससे मैं अपने आपको कहां ठंडा करूँ, इसमें वर्षा को खोजने जा रही हूँ, इतना कहकर गर्मी चली गई, इसमें दो बेहने कौन से मिली आपको एक गर्मी और एक वर्षा, गर्मी बहुत परेशान थी और इधर उदर भाग रही थी और तला भी सूख गये हैं, जो वर्ष खड़ा था वहाँ पर वो बहुत दिनों से पानी उसको नहीं मिला था, उसकी जरूरत उसको मैं सो सो रही थी, कुछ दिनों बात आकाश में बादल चा गए, जोड से बिजली कड़की और पानी बरसने लगा, अब कुछी दिनों के बाद क्या हुआ, आकाश में बादल चाए, जोड से बिजली कड़की और पानी बरसने लगा, घास की कुमलाहर दूर हुई, जब वो घास कुमलाहर था, यानि कि मुर्जा रहा था, तो जब बारिश हुई, तो उसकी मुर्जाना उसका कम हो गया, मुर्जाया नहीं हुओ और फिर खिल उठा, जोड से बिजली कड़की और पानी बरसने लगा, घास की कुमलाहर दूर हुई, ब्रिक्ष के पत्ते भी धुले धुले से और हर ओर साफ नजर आने लगे, ब्रिक्ष और घास ने एक दुसरे को देखा और मुस्कुरा दिये, ब्रिक्ष के पत्ते भी हरे भरे हो गये, घास भी हरी और इन दूसरे को देकरके विक्ष के पत्य और खास मुस्कुरा दिये। अधिक पानी बिरसते रहने से विक्ष के आसपास पानी भर गया। विक्ष के आसपास पानी भर गया था बहुत लगतार बारिश होने की वज़े से कीचड भी बहुत सारी हो गई थी इतनी अधिक वर्षा से व्रकष भी परेशान हो गया था इतनी बारिश हो रहे ही थी कि परेड़ भी परेशान हो उसके बारे में उसे पुछा व्रिक्ष ने कि अरे तुम कहां भागी जा रही हो तो वर्षा बोली कि भाई व्रिक्ष देखते नहीं चारो तरव की चड़ी की चड़ हो गया है चलने को भी रास्ता नहीं है मैं तो जाती हूँ सर्दी बहन की खोज में अब कीसरी बहन थे उस हम उसके खोज में निकल पढ़ि अब वो निकल पढ़ी थी सर्दी बहन की खोज में तो तीन बहने थी गरमी शर्दी और वर्षा उस पूछा वर्ष बॉली एतना कहेकर बाउच्हारे चोड़ती हुई वर्षा वहां से चली गई पानी की मुदे डालती हुई वो चली गई कि अब ज्यादा दिन तब सर्जी अठंडी रहती है, तो अच्छ नहीं होता है वारिष बहुत दिनों तब बरसागी रहिती है, तो भी मन परेशानी जाता है, कि कभ रुकेगी वारिष, कभ मौसम अच्छ होगा। तो हर एक मौसम का एक समय होता है, सर्दी के भी आने का समय होता है, गर्मी के भी आने का समय होता है, बारिश के आने का समय होता है, और यह जब बहुत दिनों तक अगर रह जाता है, तो अपने आपको बहुत ही जिंजलाड सी पहसूस होता है, तो अच्छा नहीं लगता है, तो इस तरह बरिसा बहुत दिनों तक थी तो उसके वजह से वर्एष की वजद से भूड़ी खंडे होने लगे थे Ihtare 4 दिनों सीडरिःता के धरशन नहीं हूय थे नहीं हूय था तो 4 दिनों से नहीं नएग रहे थे आकाश में कोहरा चाया रहता हमेशा कोहरा यानी धुन सी चायी रहती थी धूप न निकलने से ठंड और भी अधिक बढ़ गई थी जब धूप नहीं होगा तो वहाँ पे ठंड बहुत जादा बढ़ जाती है कोहरा हो जाता है कुहां से हो जाता है समय व्यतीत होता गया इतनी भेंकल सर्दी से सभी परेशान हो गए थे कि पेर को भी अब पूरानी पत्तियां छोडनी पड़ रही थी जब सर्दी बहुत जादा हो गई थी तो जो पत्ते थे वो भी सूख गए मतलब कि बहुत ठंड हो पहे थे तो वह पेर अपनी पत्तियों को छोड़ रहा था वह भ बढ़ी ब्याकुलता से प्रतिक्षा कर रहा था कि कब सर्दी उसके मांग से गुज़रेगी, वो ये सोच रहा था पेड कि कब बहुत दिनों से इंतिजार कर रहा था कि कब सर्दी उसके पास आएगी, उसके मांग से गुज़रेगी, एक दिन सर्दी उदर से आ निकली, आ ही ठिटुर रहे हैं मैं गर्मी की खोज में जा रही हूँ चिलचलाती धूप ही मुझे इस थंड से मुक्ती दिला सकती है अब सर्दी को भी ठंड लगने लगी है वो कह रही है कि मैं गर्मी की तलाश में जा रही हूँ क्योंकि अब उस थंड से ठिटुर ने लगी है चिलचला कि वहला बहन ठीक कहती हो, तुम तीनों गर्मी, सरदी, वर्षा के आने और चले जाने में ही मेरी भलाई है उसको गर्मी आती है, कभी सर्दी आती है, और कभी बर्शा आती है, तीनों में से अगर एक बहुत दिरों तक रहेगा, तो उसको भी परेशानी होगी, इसलिए वो क तो गर्मी के मारे भी इसके पेड़ सूप जाएगा, पूरे पत्ते जड़ जाएगे, इस तरह से वर्सात बहुत हुआ, तो भी बहुत ज्यादा प्रशानी इसको हो जाएगी, तो ये तीम बहनों के बारे में इस पार्ट में दिया गया है, गर्मी, शर्दी और वर्षा, ती तीन और रितू आती हैं और जाती हैं, हमारा भारत रितूओं का ही देश माना जाता है, यहां पर रितूए तरह तरह तरही बदलती रहती हैं, और बदलती रितूओं की बज़र से हमारी देश में जलवायू अच्छी रहती हैं, और हमारी देश के लोग स्वस्त रहते हैं वितु का बदलना बहुत आवश्यक है, तो यह थी वितु के बारे में जो तीन बहने थी, वो नाम उनका क्या-क्या था, गर्मी, सर्डी और वर्षा, चलिए इस पार्ट से संबंदेधन कुछ प्रशन अत्रों को हल करते हैं, पहला है, उप्यक्ति शंत चुनकर रिक्तस्था तो उसमे का का नमबर, पहला नमबर तेज दूप से मेरा शरीर डैश की तरह तप रहा था, तो विक्ष का जो शरीर था वो तेज दूप से किस तरह से, गर्मी का शरीर तेज दूप से किस तरह से तप रहा था, तवे की तरह या कोईले की तरह, तो उसका मेरा शरीर तवे क तरह तप रहा था, गरम तवे की तरह, सेकंड है, तैश हवा के जोके लिए गर्मी दोड़ी चली आ रही थी, कौन से हवा के जोके था, सर्द हवा के जोके था या गर्म हवा के जोके, तो गर्म हवा के जोके होते हैं गर्म हवा के जोके लिए गर्मी दोड़ी चली आ रही थ तो किसके कुमला राने कारन पता चल गया था? मच्चली के या घास के? उसके बघण में खडी थी वरिश के? या घास, तो गास था जो कुमला रहा था, तो यहां answer आएगा घास अगला प्रशन हा पानी बरसते अहने से किसके आस-पास पानी भर गया था? तालाद के पास में या व्रिक्ष के पास में तो पानी बरसने से व्रिक्ष के आसपास पानी भर गया था और अगला है अब व्रिक्ष को किसके हवा के जोके लगने लगे थे गर्म या थंडी तो पानी बरसने से व्रिक्ष को थंडी हवा के जोके लगने लगे थे क्योंकि पानी बरसने से थंडा जादा बढ़ जाता है इसलिए थंडी हवा के जोके लगने लगे थे प्रशन अब सही कथन के सामने सही और गलत के सामने गलत का चिन लगाना है पहला प्रेशन आता है वर्षा रितों में घास खुमला जाती है वो सही है या गलत तो वो तो गलत हुआ वर्षा रितों में तो घास खिल जाता है क्योंकि बारिश होने से घास खिलेगा गर्मी होने की वज़त से ही घास खुमला जाएगा पर दूसरा है, सर्दियों में पेड़ों पर नए पत्ते आ जाते हैं, सही है अगला? तो ये सही है, क्योंकि सर्दियों की हिरत्यों में पेड़ों पर नए पत्ते आ जाते हैं, सर्दियों में पेड़ पुराने पत्ते छोड़ देते हैं, ये भी सही है, जब पुराने पत्ते सर्दियों में पेड छोड़ेंगे तभी तो नए पत्ते पेड़ों पे आते हैं तो यह सही option है सूर्य ना निकलने पर ठंड बढ़ जाती है यह भी राइट है क्योंकि अगर सूर्य ने निकलेगा तो ठंड जादा बढ़ जाएगी तो हमारा यह कथा सही कथान पर निशान ल करना है अगला प्रशन है सही विकल्प आगे सिर्क ही का चिंन लगाना ह। विकल्प का मतला बाप्शन होता है तीन आप्शन होते हैं, उनके सामने सही का चिन लगाना, सही विकल्प के आगे सही का चिन लगाओ, राइट का चिन लगाओ, या लगाईए, चली सही विकल्प के आगे सही का चिन लगाते हैं, पहला है सर्दी से कौन परेशान हुआ, जब बहुत सर्दी होने लग गई, तो इसमें कौन परिशान हो गया था तो चलिए हम option देते हैं विकल्प कौन से है चलिए पहला option यानि पहला को विकल्प है कीचर दूसरा विकल्प आता है वर्षा और तीसरा विकल्प आता है रिक्ष सर्दे से कौन परिशान हो गया था तो रिक्ष परिशान हो गया था तो यहाँ पर विकल्ब आता है सही विक्ष दूसरा प्रेश्ण है सूर्य ना निकलने पर अधिक बढ़ गई थी क्या बढ़ गई थी सूर्य ना निकलने पर देखिए सूर्य ना निकलने पर अधिक बढ़ गई थी अधीक क्या बढ़ गई थी तो सर्दी, गर्मी या बर्शा उमस इन तीनों में से एक आप्शन सही होगा सर्दी, गर्मी या तीसरा नमबर पे आता है उमस यानि जब बहुत तेस गर्मी हो जाती है तो उससे बहुत उमस हो जाती है या भी रही तो सूरी ना निकलने पर जब सूरी नहीं निकलेगा तो सबसे ज़्यादा ठंड बढ़ जाएगी इसकी वज़े से सर्दी बढ़ गई थी तीसरा प्रश्न है तानी बरसने से खास की क्या दूर हो गई थी खास की दूर हो गई थी पानी बरसने से खास की क्या दूर हो गई तो देखिए क्या था इसमें आप्शन में कुमलाहट पहला आप्शन है दूसरा है खरियाली और तीसरा आप्शन आता है इसमें पत्तियां तो जब पानी बरस रहा था तो उससे घास को क्या फाइदा हो गया था कि उसकी कुमलाहट यानि की मुर्जाना खतम हो गया था यानि वो कुमलाहट उसकी घास की कुमलाहट दूर हो गई थी अगला है ब्रिक्ष बहुत दिनों से अपनी जड़ों में आवशक्ता अनुभव कर रहा था किस चीज की आवशक्ता पहला है मिट्टी की अवशक्तान वह कर रहा था, दूसरा है पानी की अवशक्तान वह कर रहा था, या फिर तीसरा option आता है, उसमें पानी, मिट्टी और खास की, तो तीनों में से एक option सही होगा, इसका option right कौन सा होगा, पानी की, क्योंकि व्रिक्ष में अगर पानी नहीं होता है, तो व्रिक्ष सूप जाते हैं, इसलिए दूसरा वाला option सही है, व्रिक्ष बहुत दिनों से पानी की अवशक्ता अनभो कर रहा था, प्रश्न पाँच है कि पानी बरस्ते रहने से क्या अधिक हो गया था, अब आपको बताना है कि क्या अधिक हो गया था, जब बारिश होती है तो बहुत चीज़ ज्यादा क्या हो जाता है, तो पहला है जाडा, अधियारा या कीचड, जाडा यानि की ठंड, दूसरा, अंधियारा यानि की अंधेरा, या फिर बहुत ज़्यादा, पीसरा नमबर आएगा, कीचड, जब बहुत बारिश होती है, तो सबसे ज़्यादा क्या हो जाता है, कीचड, कीचड का अप्शन सही होगा, बारिश होने से बहुत ज़्यादा की चड़ हो गया था अब हम उपर लिख रहे हैं सही विकल्प्ति आगी का ही अगला प्रश्न चलिए देखते हैं इसमें अगला प्रश्न क्या है प्रश्न नंबर छे है कि ठंड से मुक्ती दिला सकती है ठंड से कौन मुक्ती दिला सकती है मुक्ती का मतलब आराम मुक्त करना ठंड से क्या मुक्ती दिला सकती है तो पहला अप्शन आता है घंगोर वर्शा यानि बहुत तेजी से जब वर्शा होती है तो ठंड नहीं होगी या दूसरा चिल्चलाती धूप यानि बहुत तेजी से जब धूप होती है तब ठंड चली जाती है और या फिर तीसरा अप्शन आता है तेज हवा तो ठंड से सबसे ज़्यादा मुक्ती दिलाएगा हमें चिल्चलाती धूप दूसरा अप्शन सही है क्योंकि जब ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो धूप नहीं निकलता है तो जब धूप होता है तो हमें मुक्ती मिलती है ठंड से अब है निम लिखे प्रशनों के उत्तर दीजिए प्रशनों के उत्तर देना है तो पहला प्रशन आता है रिख्ष के पूछने पर गर्मी ने क्या उत्तर दिया व्रिख्ष के पूछने पर गर्मी ने क्या उत्तर दिया यानि जब व्रिख्ष ने गर्मी से पूछा कि तुम कहां भागी जा रही हो तो गर्मी ने क्या बोला कि मैं व्रिख्ष गर्मी ने कहा कि वह वर्षा डूनने जा रही है कि वह वर्षा खोजने जा रही है यानि बारिश होगी तो गर्मी खत्तम हो जाएगी तो वह वर्षा खोजने जा रही है व्रिख्ष ने ऐसा कहा अब है अगला कि व्रिख्ष के पूछने पर वर्षा ने क्या उत्तर दिया व्रिख्ष ने पूछा कि अरे वर्षा बहन कहा जा रही हो तो वर्षा ने क्या कहा देखिए वर्ष्ष ने पूछने पर वर्षा ने क्या उत्तर दिया तो उतर आएगा कि भाई व्रिक्ष देखते नहीं चारो तरब कीचड ही कीचड है कि भाई व्रिक्ष भाई व्रिक्ष चारो तरब कीचड ही कीचड हो गया है कीचड ही कीचड हो गया है वर्षा ने उत्तर दिया वरिक्ष को कि भाई वरिक्ष चारो तरफ कीचड ही कीचड हो गया है मैं सर्दी बेहन की तलाश में जा रही हूँ ये किस ने बोला? वर्षा ने कहा ठीक है भाई वरिक्ष चारो तरफ कीचड ही कीचड हो गया है मैं सर्दी बेहन की तलाश में जा रही हूँ अगला प्रश्न है कि सर्दी ने वरिक्ष से क्या कहा? जो सर्दी थी उसने वरिक्ष से क्या कहा? तो सर्दी ने कहा कि मेरे अंग ठिठुर रहे हैं मैं गर्मी की खोज में जा रही हूँ सर्दी ने कहा कि क्या कहा मेरे अंग ठिठुर रहे हैं ठिठुर का मतलब बहुत ठंडे हो रहे हैं ठिठुर रहे हैं और मैं गर्मी की तलाश में जा रही हूँ गर्मी की तलाश में जा रही हूँ व्रिक्ष से सर्दी ने कहा कि मेरे अंग ठीटुर रहे हैं और मैं गर्मी की तलाश में जा रही हूँ अंत में व्रिक्ष ने क्या बोला? अंत में व्रिक्ष ने क्या बोला? तो अंत में व्रिक्ष ने बोला? एंसर क्या आएगा? कि बहन तुम ठीक कहती हो, तुम तीनों क्या आने और जले जाने में मेरी भलाई है क्या बोला व्रिक्ष ने? तुम तीनों के आने और जाने में ही मेरी भलाई यानि कि मेरी फायदा इसी में है कि तुम तीनों आओ और जाओ है व्रिक्ष ने काहा तुम तीनों के आने और जाने में ही मेरी भलाई है ऐसा व्रिक्ष ने काहा तो ये था प्रेश्णों के उत्तर अब हम लिखेंगे किसने काहा किसने काहा चले देखते हैं कि अब कौन सा प्रेश्णा आता है किसने काहा में किस तरह के प्रेश्णा आते हैं किसने काहा पहला है गर्मी बेहन यू कहा भागी जा रही हो एसा किसने कहा था कि गर्मी बेहन तुम कहा भागी जा रही हो ये कहा था व्रिक्ष ने यानि की पेड ने दूसरा प्रेश्णे तेज धूप से मेरा शरीर तवे की तरह तप रहा है ये किसने बोला तवे की तरह तप रहा है ऐसा किसने बोला ऐसा बोला था गर्मी ने तीनो बेहन में से एक बेहन जो थी वो गर्मी उसने बोला मेरे अंग तीसरा नमबर है मेरे अंग से थंड से हिटूर रहे है अश्टे बोला हिटूर रहे है उसने बोला सरदी ने कि मेरे अंग ठंड से ठंड से ठिटूर जाते हैं लडो ठंड से ठिटूर रहे हैं चौथा है तुम तीनों के आने और चले जाने में ही मेरी भलाई है तुम तीनों के आने और चले जाने में ही मेरी भलाई है मेही मेरी भलाई यानि कि मेला पैदा इसी में है कि तुम तीनों आओ और जाओ ये कहा था किसने व्रिक्ष ने पेड़ ने व्रिक्ष ने तो तीनों के आने और जाने में मेरी भलाई है अब पाच्वा है देखते नहीं चारो तरफ कीचड हो गया है, किस्ते बोला, तेखते नहीं, चारो तरफ कीचड हो गया है, कीचड ही कीचड हो गया है, ये किसने ये शब्द बोला था? हीचड ही हीचड हो गया है ये शक्त बोला था वर्षा ने वर्षा तो इसके बाद का प्रश्ण आता है बताईए सूर्य देव के दर्शन न होने पर क्या हुआ था तो सूर्य देव जब नहीं निकलते जाने सूर्य नहीं निकलता है तो क्या होता है थंडी बहुत बढ़ जाती है तो इस प्रश्ण का उत्तर लिखिए बताईए सूर्य देव के दर्शन न होने पर क्या हुआ था जब सूर्य नहीं निकले थे तो थंडी बहुत बढ़ गई थी तो इसका उप्शन नीचे लिखिए कि थंडी बहुत बढ़ गई थी यह प्रश्ण था कि जब सूर्य देव नहीं निकले थे सूर्य देव के दर्शन न होने पर क्या हुआ था तो थंडी बहुत बढ़ गई थी तो प्रश्ण था किसने कहा में गर्मी बहन यूं कहां भागी जा रही हो यह शब्द किसने बोला था यह वाक्या तो यह व्रिक्ष ने बोला था अगला है तेज धूप से मेरा शरीर तवे की तरह तप रहा है किसने बोला था तो गर्मी ने नेक्स्ट है, कि मेरे अंग ठंड से ठिटोर रहे हैं, ये किसने बोला था, ये सरधी बोला, और तुम तीनों के आने और चले जाने में मेरी भलाई है, ये किसने बोला था, ये बोला था, विष्ष ने, फिर देखते नहीं, चारोगी किचड़े किचड़ हो गया यह किस ने बोला था यह वर्षा ने बोला था तो यह सारे थे किसने किसने कहा किसे कहा यह शब्द इस पाट से सम्बंदित प्रशनों के हल हमने किये अगला है भाशा बोध भाशा बोध के प्रशने करेंगे आ कर गहां है भाशा बोध में संते रहरा आते हैं जैसे कि पहला है भाशा बोध का प्रशन में को है सायुक्त वर्ड वाले शब्द लिखने हैं हमें सायुक्त वर्ड यानि की सायुक्त वेंजर भी बोलते हैं जब दो सब्दों से मिलकर बनता है शब्द उसको सायुक्त वर्ड कहते हैं तो इसमें इसमें से रिलेटेट सब्द आपको भी लिखना है जैसे आधा चव पू इसी से संबंदित आधाचा और पूराचा से संबंदित तो ये हो जाता है दूसरा सच्चा इसे तरह एक और है आधावा और ये से संबंदित शब्द संयुफ्त वेंजन में है व्यवहार और व्यवधान ऐसा इसमें बना हुआ है व्यवधान व्यवहार तो उस तरह एक और शब्द हमें बनाना है व्यथित यानि की परेशान ये शब्द बन सकता है उसके बाद आधा सव और पूरा सव मिला के शब्द बनाना है तो आधा सव और पूरा सव मिला करके एक हो जाता है शब्द रसी दूसरा शब्द बन रहा है लसी इसी तरह से आधा सव पूरा कि स्लेक्त व्यंजन बनाएंगे, तो हो जाता है रस्सी रस्सी बना हुआ है इस हि में हमने मिलाकर बनाया सास्ती आध conception मिलाकर के बनाना है व्यंजन को कम्पलीठ करना है तूसरा है आधा लो और पूरा लो मिलाकर के बन जाता है बल्ला और पिल्ली तो इसी तरह आधा लो पूरा लो मिलाकर और शब्द बनाएंगे तो हो जाएगा छल्ला यह हुआ संयुक्त वंजन के हमारे प्रश्ण अब नीचे है निम्लिक सब्दों से वाक्य बनाईए इसमे सब्सक्ष्ट др. झाल झाल